नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में कोरोना का कहर जारी है। सत्ताधारी पार्टी के एक विधायक समेत कई अफसर अब तक कोरोना की भेंट चढ़ गए हैं। अब तक की जो ताज़ा जानकारी है उसमें पैंतालीस हजार से अधिक कोरोना पॉजिटिव मरीज अभी bihar में हैं। हर दिन करीब छः से सात हजार पॉजिटिव मरीज प्रतिदिन प्रतिवेदित किए हो रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग का दावा जो था कि हम तमाम सुविधाएं bihar में उपलब्ध करा दिए हैं। सरकार यह दावा कर रही थी कि हर तरह की सुविधा bihar में मौजूद है, bihar के सरकारी अस्पतालों में मौजूद है, लेकिन हकीकत यही है कि मरीज मर रहे हैं। मरीज एक, मरीजों को एक बेड तक मैसर नहीं हो रहा। ऑक्सीजन की भी वही स्थिति है और जो जरूरी दवाइयां हैं उन दवाइयों की भी घोर किल्लत हो गई है। इन सब के बीच आखिर कोरोना संक्रमण पर रोक कैसे लगे, जिस तरीके से फैलाव हो रहा है उस फैलाव को कैसे रोका जाए। अब तक यह अनुमान था कि इस बार इस सप्ताह लॉकडाउन लग जाएगा, लेकिन कल जिस तरीके से मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने हाई लेवल बैठक की, बैठक से एक दिन पहले उन्होंने तमाम राजनीतिक दल के नेताओं से राय ली। हालांकि राज्यपाल की अध्यक्षता में वो बैठक थी, लेकिन उस बैठक के बाद मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कहा कि तमाम जो राजनीतिक दल के प्रतिनिधि हैं उन लोगों ने अपनी राय दी है। कई लोगों की राय है कि लॉकडाउन किया जाए, कई लोगों की अन्य तरह की भी राय है। उस राय की समीक्षा होगी। डीएमएसपी से हम निचले स्तर तक जाकर के वहां का फीडबैक लेंगे और फिर जो क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप है वह ग्रुप बैठेगा और उस पर अंतिम मुहर लगेगी। तो परसों यानी कि राज्यपाल की अध्यक्षता में जब जो कमी जो बैठक हुई, सर्वदलीय बैठक, उस बैठक में तमाम जो दल, एक दो दलों को छोड़ दिया जाए तो बाकी तमाम दलों ने यह कहा कि bihar में लॉकडाउन लगाने की जरूरत है। जिस तरीके से bihar में कोरोना के तेजी के मरीज तेजी से बढ़ रहे हैं, वैसी स्थिति में सरकार को अब लॉकडाउन लगाने पर विचार करना चाहिए। कांग्रेस ने भी यही मांग की थी। बीजेपी की तरफ से बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने कहा था कि कम से कम एक सप्ताह में छत्तीस घंटे का लॉकडाउन होना जरूरी है, यानी कि शुक्रवार की रात से लेकर के सोमवार की सुबह तक पूर्णतः लॉकडाउन लगाया जाए। कांग्रेस ने भी वही कहा। हालांकि जीतन राम मांझी की पार्टी ने कहा कि लॉकडाउन लगाने से गरीब मर जाएंगे, गरीबों का जो रोजगार है वो रोजगार खत्म हो जाएगा। जो मुख्य विपक्षी पार्टी है तेजस्वी यादव की पार्टी आरजेडी, आरजेडी ने भी कहा था कि हम ने आरजेडी की तरफ से तीस प्रस्ताव दिए गए थे, उसमें से एक प्रस्ताव यह भी था कि जिस तरीके से कोरोना का संक्रमण बढ़ रहा है, अब सरकार के पास कोई विकल्प नहीं बचता है, ऐसी स्थिति में लॉकडाउन लगाने पर विचार करना चाहिए। तमाम दलों ने अपने अपने प्रस्ताव दिए, प्रस्ताव की समीक्षा हुई, क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप ने उस प्रस्ताव की समीक्षा की और जो निर्णय लिया गया, निर्णय लिया गया कि हम रात में, रात के नौ बजे से लेकर के सुबह पांच बजे तक Night Curfew लगाएंगे।
अब bihar में Night Curfew की क्या जरूरत है, उससे हम कोरोना का के संक्रमण की चेन को हम कैसे तोड़ेंगे, इस पर तरह-तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। सवाल न सिर्फ विपक्ष की तरफ से बल्कि सत्ता पक्ष की तरफ से भी खड़े हो रहे हैं। विपक्ष तो सवाल खड़ा कर ही रहा है कि हमने, हमने, हमने जो है सो पूर्णतः लॉकडाउन की मांग की और आपने Night Curfew लगाया, जबकि bihar का जो patna को छोड़ दिया जाए तो अधिकांश छोटे शहर हैं, उस शहर में शाम के 9 बजे के बाद वैसे भी तमाम तरह की जो एक्टिविटी है वो बंद हो जाती है। patna की भी अगर हम बात करेंगे तो patna में भी अमूमन 10 बजे के बाद सब कुछ सामान्य हो जाता है, यानी कि लोगों की आवाजाही पूरी तरीके से बंद हो जाती है, कुछ जगहों को कुछ मोहल्लों को छोड़ दिया जाए तो। तो वैसी स्थिति में Night Curfew की लगाने की क्या जरूरत पड़ी है? संजय जायसवाल जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने तो खुल करके खुल करके कहा है कि हमें यह समझ में नहीं आ रहा है कि यह Night Curfew की क्या जरूरत है। हम इस Night Curfew से जो कोरोना का चेन है उस चेन को हम कैसे ध्वस्त करेंगे, कि उसको हम कैसे तोड़ेंगे, यह मेरे समझ में नहीं आ रही है। तो उन्होंने Nitish Kumar जिस तरीके से कल कई तरह के डिसीजंस लिए, उसमें से Night Curfew पहला था। 15 मई तक जो स्कूल कॉलेजेस थे उसको बंद करने का आदेश दिया गया है। इसके अलावा कई अन्य होटलों में आप बैठकर खाना नहीं खा सकते हैं। जो दुकानें हैं यानी कि व्यावसायिक प्रतिष्ठानें आज, आज से शाम 6 बजे तक बंद हो जाएंगी। हालांकि इसके पहले 7 बजे तक बंद हो रही थी, तो अब उसे 1 घंटे का समय को और कम कर दिया गया है। तो ऐसी स्थिति में जो मुख्य, मुख्यतः बात थी कि हम Night Curfew से संक्रमण की चेन को तोड़ेंगे, इस पर कांग्रेस की तरफ से कांग्रेस विधायक दल के नेता अजीत शर्मा ने भी सवाल खड़े किए और कहा है कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar का यह निर्णय समझ से परे है। हम bihar में Night Curfew का औचित्य समझ नहीं रहे हैं कि आखिर हम Night Curfew से हम कोरोना का संक्रमण को कैसे रोकेंगे, कैसे कम करेंगे। सोशल मीडिया पर भी तरह-तरह की चर्चा है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल जो खुद एक डॉक्टर भी हैं, उन्होंने भी कहा है कि हम इस, इस निर्णय से सहमत नहीं हैं। यह निर्णय क्यों लिया गया यह मेरे समझ से बाहर की बात है। मैं भी नहीं समझ पा रहा हूं कि इस निर्णय से हम, इस तरह के आदेश से हम कैसे जो चेन है, जो संक्रमण का चेन है, उसे हम कैसे कम करेंगे, कैसे उसे रोकेंगे। तो कांग्रेस, बीजेपी, पप्पू यादव की पार्टी आरजेडी की तरफ से भी सवाल खड़े किए गए हैं और कहा गया है कि यह, यह बिल्कुल निर्णय जो है वह निर्णय गलत है। पूरी तरीके से कम से कम एक सप्ताह का bihar में लॉकडाउन लगाने की जरूरत है, क्योंकि जिस तरीके से bihar में संक्रमण बढ़ा है, कोरोना के मरीज लगातार बढ़ रहे हैं, न सिर्फ राजधानी patna में, राजधानी patna तो पूरी तरीके से यूं कहें कि कोरोना के, के गहरे संक्रमण की में फंसा हुआ है और बड़ी संख्या में यहाँ लोग कोरोना के मरीज मिल रहे हैं। इसके अलावा अन्य जगहों पर, patna के बाद गया है, मुजफ्फरपुर है, भागलपुर है, इन तमाम जगहों में बड़ी संख्या में कोरोना के मरीज मिल रहे हैं। अब तो देहाती क्षेत्रों में भी कोरोना का संक्रमण बढ़ा है, वहां से भी मरीज के मिलने का सिलसिला जारी है। patna में कहीं कोई इलाज की व्यवस्था नहीं है, तमाम तरह तमाम जो अस्पताल है वहां पर बेड फुल हैं, लोग बिना इलाज के मर रहे हैं। ऐसे में कोरोना संक्रमण रोकने के लिए नीतीश सरकार ने जो निर्णय लिया है कि हम रात का कर्फ्यू लगाएंगे, यानी कि रात नौ बजे से लेकर के सुबह पाँच बजे तक कर्फ्यू लगेगा, यह लोगों के समझ में नहीं आ रहा है। तो इस निर्णय से सरकार की काफ़ी किरकिरी हो रही है। सरकार के साख पर एक बार फिर से सवाल खड़े हुए हैं और सवाल न सिर्फ विपक्षी की तरफ से बल्कि सत्ताधारी बीजेपी की तरफ से भी खड़े किए गए हैं और कहा गया है कि यह निर्णय कहीं से भी bihar के लिए जायज नहीं है। दूसरे स्टेट में या फिर विदेशों में इस तरह की बात होती है तो हम मान सकते हैं, लेकिन bihar में Night Curfew का कोई औचित्य नहीं है। ऐसे में सरकार को यह सोचने की जरूरत है। हालांकि कल जब यह निर्णय हुआ, क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की जब बैठक हुई थी तो उसमें यह तय हुआ कि अभी हम Night Curfew लगाएंगे, फिर एक दो दिनों के बाद फिर हम बैठेंगे और फिर जो वीकेंड कर्फ्यू की बात है, यानी कि शुक्रवार शाम से लेकर के सोमवार सुबह तक की, उस पर हम उस पर विचार होगा, लेकिन अभी Night Curfew होगा। अब आने वाले दिनों में एक दो दिनों में फिर से संभावना है कि क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक होगी, उस बैठक में इन तमाम बातों की चर्चा होगी। लेकिन अभी तो स्थिति यही है कि रात का कर्फ्यू लगाया गया है, रात नौ बजे से लेकर के पाँच बजे तक। लोग परेशान हैं, लोगों का इलाज नहीं हो रहा है, लोग मर रहे हैं, ऑक्सीजन दवा के बिना मर रहे हैं, बेड के बिना मर रहे हैं और सरकार कह रही है कि bihar में तमाम जो सुविधाएं हैं उन सुविधाओं को हम सरकारी अस्पताल और प्राइवेट अस्पताल में उपलब्ध कराया जा रहा है। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।